आप सभी अभिभावकों का हमारी ओर से, हमारी पूरी अरविंदो सोसाइटी की ओर से हार्दिक अभिवादन। आज हम एक आपके सामने एक नया विषय लेकर आए हैं। इस विषय को आप सोचेंगे, सोचिए आप अपना स्कूली बचपन, स्कूल का समय, जब आपके अध्यापक आपसे कहते थे कल अपनी माँ को लेकर आना, कल अपने पापा को लेकर आना, आपके पापा को बताना है मुझे, और आप अंदर अंदर से कितनी घबराहट होती थी, आपको कैसा अजीब अजीब लगता था कि अरे आज तो पापा को बुलाया है, आज तो मम्मी को बुलाया है, पता नहीं टीचर जो है हमारी क्या कहेंगी, क्या कहेंगे अब है। और घर जाकर के आप उन्हें बताते भी नहीं थे कि आज जो है हमारी टीचर ने ये कहा है कि आप आना। धीरे धीरे क्या हुआ कि वो जो है आप जब लेकर के जाते थे तो अक्सर टीचर तभी बुलाते थे जब आप कोई शरारत करते थे, कोई शैतानी करते थे, कुछ ना कुछ आपकी कोई गलती होती थी जिसको कि आपके माता-पिता को बताया जाता था। फिर धीरे धीरे क्या हुआ कि आपकी नोटबुक पर साइन कराने के लिए कहा जाता था कि अपने पेरेंट्स के साइन करा लीजिए। आप भी कम नहीं थे, आप भी बहुत शैतान थे, अपने आप उनके साइन बना के ले जाते थे। फिर दूसरा बच्चा बताता था जी मास्टर जी आज इसने साइन करे ने, इसने अपने आप करा है, फिर आपकी और पिटाई होती थी। उससे पहले भी जब आप किसी को बताते नहीं थे, अभिभावक जब मिलते थे कभी टीचर से, तो जब टीचर कहते थे जी आप आए नहीं, तो वो कहते थे कि जी मुझे तो पता ही नहीं, आपने मुझे बुलवाया था, अरे मैं तो जरूर आता, पर क्या कहते हैं मुझे तो पता ही नहीं चला। तब फिर आपकी भी पिटाई होती थी। यानी कि युग ही ऐसा था कि अध्यापक का मतलब ही ये होता था कि आपकी कोई बुराई होगी, आपकी कोई गलती होगी, उस पर आपको डांटा जाएगा, पीटा जाएगा और, और जो है उसको आपकी घबराहट का कारण बन जाएँगे। अध्यापक का अभिभावक को बुलाना एक आपकी घबराहट का, अत्यधिक घबराहट का कारण होता था। आप हमेशा उससे बचते थे, परंतु धीरे-धीरे लोगों को समझ में आने लगा, मतलब सभी जैसे जैसे शिक्षा का प्रचलन हुआ, शिक्षा सबके, सभी शिक्षित होने लगे, चाहे वो साक्षर ही हों, यानी कुछ अपना नाम ही लिख पाते हों, वो भी ये सो शिक्षा के महत्व को जानने लगे। पर और हमने भी ये सारी चीज मनोवैज्ञानिक रूप से तथ्य है कि व्यक्तित्व को संवारने में तीन व्यक्तियों का सबसे प्रमुख भूमिका रहती है। किसकी? माता, पिता और अध्यापक। अब इन तीनों के बीच के का केंद्र कौन है, केंद्र बिंदु कौन है? बालक। अब उस बालक को संवारने के लिए इन तीनों की भूमिका आवश्यक है। अब इन तीनों का सम्मेलन बहुत आवश्यक है। अगर ये तीनों आपस में विचार विमर्श नहीं करेंगे, आपस में बातें नहीं करेंगे, तो एक बालक की का एक भली प्रकार व्यक्तित्व निर्धारण नहीं हो पाएगा। वैसे निर्धारण तो उसकी प्रतिभा के अनुसार होता है, पर उसको वातावरण देने का जो निर्धारण है वो भली प्रकार से नहीं हो पाएगा। इसलिए बहुत आवश्यक है कि हम आपस में सम्मेलन करें, आपस में तीन, तीनों आप तीनों आपस में अपने बच्चे के लिए विचार विमर्श करें। तो क्योंकि कई बार तो क्या होता है कि बच्चे बच्चे घर में आकर के झूठ बोल देते हैं, अध्यापक के प्रति भी झूठ बोल देते हैं, अपने सहपाठियों के प्रति भी झूठ बोल देते हैं, अपने विद्यालय के वातावरण के विषय में भी झूठ बोल देते हैं। तो उस वास्तविकता का पता भी माता-पिता को तब लगता है जब वो शिक्षक से मिलते हैं। और साथ-साथ कि साथ-साथ एक बात और है कि जब बच्चे, क्योंकि टीचर भी एक कठोर अनुशासन में रखता है, तो बच्चे घर में आके उसकी हँसी भी बहुत उड़ाते हैं, क्योंकि जब भी कोई आपको कठोर अनुशासन में रखेगा वही आपको बुरा प्रतीत होगा। अब उसके प्रति आप अपनी अभिव्यक्ति तो दे नहीं पाते, तो उसके माध्यम से घर पर आकर आप उसका उपहास उड़ाते हैं, उसके विषय में बता करते हैं बातें, तो वो बातें एकदम विकृत हो जाती हैं। माता पिता सोचते हैं अध्यापक का दोष है, परंतु जब आप अध्यापक से मिलते हैं तब हमें पता चलता है अध्यापक की यहाँ कोई गलती नहीं थी, गलती थी हमारे बच्चे की। जैसे कि आप एक बहुत साधारण सी, मैं स्त्रियों की बातें कर रही हूँ, स्त्रियों की जो सास थी, नंद थी, उनको कठोर अनुशासन में रखती थी, तो वो क्या कहते हैं, अभिव्यक्ति तो दे नहीं पाती थी, तो अपने लोक गीतों के माध्यम से उनके विषय में अनाप शनाप जो भी उनको, जो भी वो कभी कह नहीं पाई, उसकी अभिव्यक्ति दे देती थी। यही कारण है कि बच्चा भी अपने अध्यापक की कई बार अभिव्यक्ति इस प्रकार से दे देता है जो कि वो उपहास के पात्र बन जाते हैं। तो क्योंकि शिक्षक एक अहम व्यक्ति है, शिक्षक बच्चे के लिए एक अहम भूमिका, उसके व्यक्तित्व के लिए एक अहम भूमिका निभाता है, तो माता-पिता का उससे मिलना बहुत ही आवश्यक आवश्यक हो जाता है। इसलिए हमेशा हमें चाहिए कि जब भी हम अध्यापक के पास जाएँ, जब भी उससे मिलें, तो अपने बालक के संबंध में अपनी सारी बातें बहुत स्पष्टता से कहें, बहुत समझदारी से कहें, जो भी बात है हम स्पष्ट रूप से कहें। आज हमने एक तो, अब आप एक चीज और सोच सकते हैं कि आपका जो बच्चा है आपके लिए तो अकेला है या और भी भाई बहन है, पर आपके लिए उसका अस्तित्व एक एक बच्चे का है कि एक बेटे का है, एक बेटी का है, या किसी का, पर अध्यापक के सामने तो कितने सारे बच्चे हैं, तो वो क्या करेगा? वो उस बात को इतने भली भांति नहीं समझ सकता, क्योंकि एक समय का एक निर्धारित समय उसके पास होता है, तो वो उसको अच्छी तरह से समझ नहीं पाएगा जब तक कि आप उसे स्पष्टता से नहीं समझा सकते। इसलिए कभी भी आप अपने अध्यापक, अपने बच्चे के अध्यापक के साथ जाएँ, उसके PTM में जाएँ, पेरेंट्स टीचर मीटिंग में जाएँ, तो अपनी बातें बहुत स्पष्टता से रखें, बहुत अच्छी तरह से, इस तरह से समझदारी से बातें रखें कि कि बच्चे की नेगेटिव सोच को बढ़ावा ना मिले और वो आप जो है टीचर से अपना तादात्म्य स्थापित कर सके, टीचर आपको समझ सके, आप टीचर को समझ सके, तभी आपका PTM PTM एक महत्वपूर्ण बन सकता है। यदि आप उथले ढंग से बातें करेंगे तो कभी नहीं। आज इसी बात को लेकर के हमने एक अब तक इस विषय पर चर्चा नहीं की थी, आज हम इस विषय पर ही आपस में विचार विमर्श कर रहे हैं, क्योंकि यदि यदि हम इसके विषय में बात नहीं करेंगे, तो ये विचार विमर्श नहीं करेंगे, तो हम बच्चे को समझ नहीं सकते और अध्यापक भी हमारे बच्चे को समझ नहीं सकता। आज मैं आपसे यही कह रही हूँ कि ना तो आप अध्यापक के सामने जाकर के अपने बच्चे की बहुत अधिक प्रशंसा करें, बड़ाई करें और ना ही उसकी अधिक बुराई करें, क्योंकि दोनों ही तरीके आपके संतान को बिगाड़ने के लिए पर्याप्त हैं। उससे अधिक बड़ाई करेंगे तो भी बच्चा बदमाश हो सकता है, शैतान हो सकता है, शरारती हो सकता है, और अधिक बुराई करेंगे तब भी उसका एक विपरीत प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। तो इसीलिए आज हम आपके साथ इसी बात को विचार विमर्श करने के लिए तैयार हैं, क्यों और चाहते हैं कि आप भी इसमें सम्मिलित हों और अपने अपने सुझाव दें, तर्क सम्मत आप अपनी बातें रखें। यदि हमें हमारी बात अगर आपको समझ में नहीं आ रही है तो तर्क संकट सम्मत ढंग से आप उसको नकार सकते हैं। आप पूरी तरह सर्वाधिकार आप इसमें सुरक्षित हैं, आपको पूरा अधिकार है कि आप हमारी बात को नकार सकते हैं और अपने सुझाव भी दे सकते हैं। हम लोग ने इसी विषय पर थोड़ी सी अपनी बातें आज हम आपके सामने रख रहे हैं। सबसे बड़ी बात तो है कि जब भी आप PTM में, पेरेंट्स टीचर मीटिंग में या शिक्षक अभिभावक सम्मेलन में उपस्थित हों तो अपने बच्चे को उनकी बातें सुनकर कभी भी डांटे नहीं। क्यों क्यों नहीं डांटे? क्योंकि क्या होता है कि आपने तो सोचा आप अपने आप अपने बच्चे के अध्यापक के सामने सोच रहे हैं, मैं अपने पेरेंटिंग को इनको दिखा रहा हूँ कि पेरेंटिंग का सबूत दे रहा हूँ कि देखा मैं तो बच्चे को ऐसे डांट कर मार करके रखता हूँ कि बच्चा कुछ बोल ही नहीं सकता, पर फिर भी देखिए गलती कर रहा है। तो उससे क्या फायदा? कोई फायदा नहीं होगा कि बच्चा जो है वो बच्चे के भविष्य के लिए ग्रहण लग जाता है। उससे बच्चे के भविष्य के को ग्रहण लगाना चाहते हैं आप, जो एक भावी नागरिक है, सुकोमल बच्चा एक स्वस्थ समाज का निर्धारण करने जा रहा है, जिसके हाथ में समाज की बागडोर जा रही है कि आप उसके भविष्य में को ग्रहण लगाना चाहते हैं। आप इस तरह से मत करिए और क्योंकि ये आपका बहुत ही गलत व्यवहार हो जाएगा। बच्चे के बाल मन पर एक चोट लगती है कि मेरे मम्मी पापा तो टीचर के सामने मुझे किस तरह से डांट रहे थे, किस तरह, तो उसके बाल मन में, उसका बाल मन आहत हो जाता है, बहुत ही वो एक व्याकुल हो जाता है और साथ साथ उसकी सेल्फ रेस्पेक्ट पर भी चोट लगती है। आप सोचते हैं कि आप ही की सेल्फ रेस्पेक्ट है, आप कह रहे हैं सबके सामने देख रहे हैं, दिखा रहे हैं कि ये तो मेरा बच्चा है, मेरी संतान ऐसी नहीं हो सकती, वो ऐसी गलती नहीं कर सकती और गलती करेगी तो मैं उसको डांटूँगा डपटूंगा। पर आप उसकी सेल्फ रेस्पेक्ट भी तो देखिए, उसके अंदर भी तो एक स्वाभिमान की आत्मविश्वास आत्माभिमान की बात है कि वो भी तो चाहता है कि मैं भी सबके उसमें सिर उठा करके जीऊं। जब आप डांटते हैं पीटते हैं तो उसको बड़ा संकोच होता है, कह तो वो सकता नहीं, ना तो टीचर के सामने कह सकता ना माता पिता के सामने। तो वो क्या है, धीरे धीरे आप पर भरोसा खोने लगता है और भरोसा खोते ही वो धीरे धीरे ढीठ होने लगता है और आपके सामने आंख से आंख मिलाकर कहता है, मारो डांटो और डांटो, खूब डांटो, मैं तो क्या कहते हैं ऐसे ही करूंगा लो। और फिर वो टीचर के प्रति भी दुर्भावना रखने लगता है कि इसी ने मेरे पिताजी से, पापा से डांटवाया था, आपने क्या किया, आपने बहुत बड़ी गलती कर दी। इसलिए मैं आपसे कहूंगी कि कभी भी आप पेरेंट्स टीचर मीटिंग में जाएं तो वहां अध्यापक के समक्ष बच्चे को बिल्कुल भी ना डांटें। अब आप अगर क्योंकि बच्चा आपसे कह नहीं सकता, बच्चा किसी के सामने बोल नहीं सकता, वो कई बार अगर बच्चा आपके अनुशासन में, बहुत कठोर अनुशासन में, तो अंदर अंदर घुटता रहेगा और डिप्रेशन का शिकार होता चला जाएगा। तो आप क्या चाहते हैं, आपके बच्चे के भविष्य को ग्रहण लग जाए? क्या आपका बच्चा व्यक्तित्व कुंठित व्यक्तित्व का हो जाए? आप बिल्कुल ऐसा ना करें। अब दूसरा भी, दूसरी भी बात मैं उसके बिल्कुल प्रतिकूल स्थिति की बात कह रही हूँ कि आप बच्चे की ज्यादा तारीफ भी मत करिए। अब आप कहते हैं अरे जी मैं तो कभी नहीं डांटता डपटता, मैं तो अपने बच्चे की वहां पे खूब तारीफ करके आता हूँ, चाहे बच्चा करे या ना करे ए, अच्छा काम, पर मैं तारीफ करके आता हूँ। अब आपने यहाँ भी बहुत बड़ी गलती कर दी। अब गलती क्या कर दी कि आपने बच्चे के अंदर बदमाशी के के ढंग ला दिए। क्या बदमाशी क्या है? वो सोचता है मैं तो बहुत होशियार हूँ, मेरे तो पापा भी बता के गए हैं, मैं तो अपने घर में बहुत अच्छा व्यवहार हूँ। क्योंकि आप बच्चे के ये नहीं जानते कि बच्चे का सामूहिक व्यवहार क्या है, कि बच्चे को आप उनसे मिलने के लिए, आप अपने उसके अध्यापक से मिलने के लिए इसीलिए तो गए थे कि बच्चा वहां अपने साथ के समूह में कैसा व्यवहार करता है। पर यहाँ पर आपने क्या देखा कि बच्चा जो है बदमाशी के रूप में आ गया, क्योंकि आपने उसकी तारीफ कर दी। अब जब तारीफ कर दी तो वो तो अपने को ओवर कॉन्फिडेंट होने लगा कि अरे वाह मैं क्या हूँ, ओवर कॉन्फिडेंट होने लगा और टीचर्स को भी कुछ नहीं समझने लगा। अरे टीचर क्या है, टीचर को क्या पता, मैं तो अपने मम्मी पापा का बहुत दुलारा हूँ, मुझे तो कोई कुछ कह ही नहीं सकता। जब टीचर चाहे ज्यादा से ज्यादा क्या करेंगे, मेरी शिकायत करेंगे, मेरे मम्मी पापा तो मानेंगे ही नहीं क्योंकि वो तो मेरी बहुत तारीफ करते हैं। अब इस तरह से आपने उस बच्चे को बिल्कुल ही ओवर कॉन्फिडेंट करके उसको गलत स्थिति में डाल दिया। और जब क्या हुआ कि अब विद्यालय में सारे बच्चे तो कर रहे हैं काम, आपके विद्यालय में कोई उत्सव होने जा रहा है, कोई आयोजन होने जा रहा है, सारे बच्चे दौड़ दौड़ के कर रहे हैं, आप खड़े होकर के आपका बच्चा सबको कह रहा है ये तो ये करेगा, ये उसको करेगा, किसी चीज को तोड़ रहा है, फोड़ रहा है, क्योंकि उस, उसकी तो आपने बहुत सारी तारीफ कर दी, वो तो ओवर कॉन्फिडेंट है। और साथ साथ उसके अंदर निरंकुशता की भी भावना बढ़ गई, वो किसी जिम्मेदारी को तो ले नहीं रहा विद्यालय की, बल्कि उसके अंदर निरंकुशता बढ़े। आप तो चाहते हैं मेरा बच्चा एक लीडर बने, अच्छे अच्छे कामों के लिए दूसरों से भी काम कराए, आपके उसके अंदर लीडिंग पावर हो, परंतु उसके अंदर तो लीडिंग का प्रतिकूलता, विलोम, लीडिंग का विलोम उसके अंदर तो गुंडागर्दी टाइप आ गई। ये शब्द मैं बोलना नहीं चाह रही, पर अगर आप विद्यालय की राजनीति देखेंगे, छोटे सा बच्चा ही आपके इन्हीं व्यवहार के कारण एक गलत ढंग से पनपने लगता है। तो क्या चाहेंगे आप कि इस तरह का बच्चा बने? इसी तरह से आ, क्या है, हमें चाहिए क्या कि हम बच्चे की गतिविधियों पर विशेष ध्यान दें, उसके दुर्गुणों की ओर उठते कदम को हमेशा रोक लें और अपने बच्चे को से जो ने जो कहा, आपने जब भी अगर किसी को देखें कि जो बच्चे बिगड़ रहे हैं, तो वो अगर उसके मूल में अगर आप जाते हैं तो आपको पता चलेगा कि उस बच्चे ने जो भी कहा उसके माता पिता ने उसे ही मान लिया, और इस तरह धीरे धीरे वो बच्चा एक गलत उसमें बन गया कि जो आप गलत लोगों को देखते हैं, कहते हैं, उनके प्रति आपके अंदर घृणा हो जाती है, बुरे लगते हैं, वो बच्चे उस रूप में आपकी संतान अगर आप उसकी हर समय तारीफ करते रहेंगे, उसको सारी चीजें बताते रहेंगे, तो क्या होगा कि वो बच्चे उस रूप में आपके सामने उस समाज को उस रूप में व्यवस्थित करने में लग जाएँगे। यानी कि एक निरंकुश व्यवहार आपने ही उसका बना दिया। इसलिए कक्षा में जाकर या अभिभावक के सामने, अध्यापक के सामने जाकर अभिभावक कभी भी अधिक तारीफ ना करें। कहते हैं ना, अति का भला ना बरसना, अति की भली ना धूप, अति का भला ना बोलना, अति की भली ना चुप। यानी कि आप अपनी बात को भी करें और चुप भी ना रहें, मौन भी ना रहें, आप उसकी बात को भी स्पष्ट करें। तो अति किसी भी चीज़ की ना तो ज़्यादा तारीफ़ करें, ना अधिक डांटे डपटे और जाकर के अपने बच्चों की कमियों को भी मत गिनाएँ। कहते हैं कि मेरा बच्चा तो ऐसा है वैसा है। अब आप सोचिए ना, वहाँ पर केवल आप ही थोड़ी बैठे हुए हैं कि आप अलग बैठ के बात कर रहे हैं। अलग तो वो देते नहीं, क्योंकि और भी कक्षा के बच्चे होते हैं, उनके भी अभिभावक होते हैं, उनके सामने ही आपने अजय ये तो इस तरह से मेरे से हाथ मिला के बात करता है, एक दिन तो अपनी माँ को ये कह रहा था, अपने आज ये कह रहा था, ये सारी बातें, क्योंकि ये कभी-कभी कोई-कोई वक्त ऐसा होता है कि बच्चा आक्रोश में आकर बो-, बोल जाता है। पर परिस्थिति क्या बनती है कि जब बच्चा बोल जाता है तो अंदर अंदर से स्वयं में दुखी होता है, अपराध भावना उसके अंदर आती है, पर वो उस अपराध भावना को कई बार ईगो के चक्कर में आकर, अपने अहम के चक्कर में आकर आपसे माफी नहीं माँगता। आप उस बात को ध्यान में रख करके कभी औरों के सामने उस बात को सार्वजनिक मत करिए, क्योंकि उसमें ब-, और उसकी कक्षा के बच्चे भी बैठे हुए हैं, उनके माता-पिता भी बैठे हुए हैं, आपने तो उसकी कमियाँ गिनानी शुरू की। आप सोचिए, आप अपना बचपन याद करिए, आप क्या करते थे? कई बार आपसे भी गलती होती थी, आप भी तेज बोल जाते थे, परंतु उस समय की आपकी जो परिस्थिति थी वो क्या थी? उस समय आपको कठोर अनुशासन में रखा जाता था, आपको बोलने का अवसर नहीं दिया जाता था। अरे आप तो अपने बच्चे को अवसर दे रहे हैं, तो आप ध्यान रखिए कि आप अपने बच्चे को लैक ऑफ कॉन्फिडेंस में मत लाइए, उसकी कमियाँ मत गिनाइए। उसके अंदर अगर आत्मविश्वास खत्म हो गया जब आप कमियाँ बताते हैं तो वो कार्य करने में भी असमर्थ हो जाएगा और आपसे तो दूर हो ही जाएगा कि मेरे पापा को तो मेरी सारी कमियाँ ही दिखाई देती हैं, वो तो कभी मेरे को अच्छा मानते ही नहीं है। तो हमेशा ध्यान रखिए, ये कभी-कभी, अ, कुछ क्षण आते हैं, हर किसी के व्यक्ति के जीवन में आते हैं कि जब उससे गलतियाँ हो जाती हैं, तो उसको आप सोचिए, हार्मोनल डिस्टरबेंस भी हो सकता है, परिस्थिति जन्य विकार भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो आप इस बात को ध्यान रखिए। तो और उसके बाद क्या होता है, जब आप उसकी कमियाँ गिना गए तो टीचर्स भी उसका फायदा लेने लगते हैं। जब बच्चा कुछ बताता नहीं है तो कई बार वो सब बच्चों के सामने कहते हैं, अरे इसके तो पापा भी यही कह गए थे, इसकी मम्मी भी यही कह, कह गई थी कि जो है, ये बच्चा तो ऐसा ही है। तो क्या है, और बच्चों को भी पता चला और उससे क्या है, टीचर उसका फायदा लेकर के बच्चे को आगे बढ़ने से रोक लेते हैं। उसके अंदर अवरोध आ जाता है, उसकी मानसिकता में अवरोध आ जाता है और वो जो चीजें बहुत जल्दी बस जिस जो उसका म-, मस्तिष्क ग्रहणशील होता था, तेजी से ग्रहण करता था, उसकी ग्र-, ग्राह्यता कम होती चली जाती जाती है। तो इसलिए आप टीचर को भी इस तरह का फायदा मत उठाने दीजिए। और कई बार ऐसा होता है कि वो कमियों को याद करते हैं। कभी यह आप एक नहीं जानते, आप अगर देखें तो जो अगर इसमें अध्यापक हमारे, अ, अभिभावकों में अध्यापक होंगे वो अच्छी तरह जानते होंगे स्टाफ रूम की कल्चर क्या होती है, चाहे वो कितना भी बुद्धिजीवी तो होता है, परंतु कई बार हर किसी का परसेप्शन हर किसी को देखने का अलग होता है। ये चीज़ आप हमेशा ध्यान रखिए। कोई टीचर किसी बच्चे को किसी तरह से देखता है, कोई दूसरी तरह से देखता है, कोई तीसरी तरह से देखता है, चार तरह से, क्योंकि सारे के सारे बैठ करके उसको अपने ढंग से देखने लगते हैं। तो वो स्टाफ रूम की कल्चर में वो बच्चा मारा जाता है। तो कोशिश करिएगा कि आप अपने बच्चे की कमियाँ मत बताइए। अगर आपको आवश्यकता पड़ रही है तो कमियों को आप एहसास करिए। बच्चे के अंदर कमियाँ, किसके अंदर कमियाँ नहीं होती? आपके बच्चे में भी है, दूसरे बच्चे में भी है, पर आपने उसको बता दिया अपनी कमियों को तो क्या हुआ, दूसरों को पता चल गई और अन्य बच्चों को पता चल गई और दूसरों की कमियाँ आपको पता नहीं चली। तो आप को अगर ऐसा लगता है कि मेरा बच्चा, मेरे बच्चे में ये कमी है इस तरह की, तो आप या तो अध्यापक को या अध्यापिका को से अलग अकेले में बात करिए। नहीं होता तो आप उनसे फ़ोन पर उनका फ़ोन नंबर लीजिए और उनसे कहिए क्या मैं आपसे इस समय बात कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो आप जब बात करेंगे तो अध्यापक समझेगा कि हाँ बच्चे के अंदर कोई कमी है। अध्यापक भी चाहता है कि मेरा शिष्य इस संसार में कोई तीन ही लोग तो ऐसे हैं जो किसी भी बच्चे का, किसी भी व्यक्ति का हित सोचते हैं, एक माता पिता और गुरु। बाकी को मैं नहीं कहती कि नहीं है। तो गुरु भी अपने बच्चे को श्रेष्ठता प्राप्त कराने के लिए प्रयत्नशील होता है और वो चाहता है कि मेरा शिष्य मुझसे आगे निकले। तो जब आप उससे बात करते हैं और उसको समझाते हैं कि देखिए मेरे बच्चे के अंदर ये दोष है, इस दोष को मैं कैसे दूर कर सकूँ, तो वो उसके विषय में समझेगा और कक्षा में उसके साथ तदनुरूप व्यवहार करेगा। जैसे कहते हैं ना, यथा योग्य व्यवहार करेगा कि उसके अनुसार कि वो समझेगा। तो आप उसको सुझाव और उससे सुझाव लीजिए कि मैं घर में उसके उस, किस प्रकार का वातावरण दूँ। तो कभी भी सबके बीच में बैठकर आप अपने बच्चे की कमियाँ मत गिनाइए। साथ-साथ कई बार क्या होता है, पेरेंट्स अपने को दिखाने के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि जो है अपने अपनी पेरेंटिंग का सबूत देने के लिए, अपनी पेरेंटिंग को अच्छा कि मैं बहुत अच्छा पेरेंट हूँ, तो बच्चे के सामने जो है खूब वहीं पर चिल्लाने लगते हैं, मारने लगते हैं और टीचर से कहेंगे कि जी मैं कुछ नहीं कहूँगा, आप चाहे इसे मार दीजिए, पीट दीजिए, मैं कुछ नहीं बोलूँगा। अरे क्या टीचर को आप कसाई समझते हैं कि उसे मार दें? और क्यों मरवा, क्यों पिटवाना चाहते हैं आप, क्यों मरवाना चाहते हैं उस अध्यापक से अपने बच्चे को? क्यों? क्योंकि वो गलती करता है? नहीं, ये अब अनुशासन, ये कोई पढ़ाई का दंड विधान कोई भी अच्छा नहीं होता अगर वो बच्चा, बच्चे को ढंग से समझा पाए। अब तो इसलिए कोशिश करिएगा कि आप बच्चों के सामने, टीचर्स के सामने चिल्लाइए नहीं, उसके सामने कभी नेगेटिव बात मत करिए। आप उसको से सुनिए कि आपका बच्चा विद्यालय में क्या करता है, कैसे करता है और हमें उसके अनुसार घर में उसको कैसा वातावरण देना चाहिए। अब जब आप चिल्लाते हैं, चीखते हैं, मारते हैं अपने बच्चे को, तो क्या होता है, उसकी भी तो सेल्फ रेस्पेक्ट है बच्चे की। बच्चे के जो क्लासमेट हैं, जैसे कि आप अपने ऑफिस में, अपने वर्कशॉप में, जहाँ भी आप काम करते हैं, उनके सामने आप अपने को संयत, धैर्यशील और एक अच्छा इंसान दिखाने, अनुशासित इंसान दिखाना चाहते हैं, तो बच्चा भी तो चाहता है कि मैं भी सब समूह में एक विशिष्ट व्यक्ति बनकर, विशिष्ट बच्चा बनकर के दिखाई दिखाई दूं। तो आपने तो उसकी वो उसके बच्चों के माध्यम से, उसकी कक्षा के माध्यम से उसकी हंसी उड़वा दी। जब बच्चा हंसी जब कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता, जब साथ के बच्चे जब हंसी उड़ाते हैं तो उस बच्चे की सेल्फ रेस्पेक्ट पर सबसे ज्यादा चोट लगती है। आप भी देखिए कि आप अपना बचपन भूल भूलिए मत, आप अपने बचपन को याद करिए, वो वो समय याद करिए कि आपको कैसा लगता था। तो आप अपने उसके अध्यापक के सामने कभी भी चीख कर, चिल्ला करके बातें मत करिए, उसकी और उसके क्लासमेट से हंसी उड़वाने की स्थिति मत करिए, उसकी सेल्फ रेस्पेक्ट का को हनन दीजिए, उस पर चोट मत होने दीजिए। इससे बहुत गलत प्रभाव पड़ता है, आप अपने बच्चे के व्यक्तित्व को कुंठित कर देते हैं। और आपके, आप सोचते हैं अध्यापक बड़ा खुश हो रहा है, अध्यापक खुश हो रहा है कि देखो ये कैसे चीखता है, चिल्लाता है, बल्कि बल्कि वो आपकी पेरेंटिंग पर आक्षेप करता है। आपने स्वयं ही अपनी गलती, अपनी जो पेरेंटिंग पर उसके की उंगली उठवा दी। एकदम आप वो अध्यापक कहेगा आप क्या कर रहे हैं जी, मैं आपसे ये थोड़ी ना कह रहा हूँ, मैं तो चाहता हूँ कि आप ऐसा वातावरण दीजिए। या अगर अध्यापक बहुत समझदार है तो वो कहेगा कि नहीं अभी आप बात मत करिए, अकेले करिए। और आप क्यों सोचते हैं कि हम क्यों मारे आप बच्चे को, बच्चा तो सुकोमल है, पर वातावरण तो हम आप सही दीजिए। आप अच्छा वातावरण देंगे, हम उससे अच्छा वातावरण देंगे और आपका बच्चा बहुत ही एक बहुत विशिष्ट विशिष्ट गुणों को धारण करने वाला बच्चा बन जाएगा। इसीलिए कहते हैं ना, अब आप कहते हैं मेरा बच्चा गलत निकल रहा है, मेरा बच्चा सब है, अरे हर परिस्थितियां आपके अनुकूल तो नहीं होंगी, ऐसे आपके संतान भी आपके अनुकूल नहीं होगी। वो एक अलग प्रतिभा लेकर के पैदा हुई है, आप उस पर अपनी प्रतिभा थोप रहे हैं। तो हमेशा कहते हैं ना, अनुकूलता भोजन है तो प्रतिकूलता विटामिन है और चुनौतियां वरदान है। जो उनके अनुसार व्यवहार करे वही पुरुषार्थी है। तो आप अपने बच्चे के अनुसार ही व्यवहार करिए। आप अपने बच्चे का क्या को हीन भावना का शिकार मत बनने दीजिए, क्योंकि कहीं ना तो उसको ओवर कॉन्फिडेंस बन, कॉन्फिडेंट बनाइए और ना ही उसको लैक लैक ऑफ़ कॉन्फिडेंस उसका करिए, यानी उसको हीन भावना के विषय में हीन भावना से ग्रस्त मत कराइए। इसी तरह से क्या होता है कि कई बार वहाँ बहुत सारे बच्चे बैठे हुए हैं, उनके माता पिता भी बैठे हुए हैं और आप अपने, आपका नंबर है, आप अपने बच्चे को, अपनी संतान को लेकर के अध्यापक के सामने खड़े हैं और उनसे उसकी रिपोर्ट ले रहे हैं और उसके उसी बीच बीच में आप देख रहे थे कि इससे पहला जो बच्चा आया उसकी अध्यापक बड़ी तारीफ़ कर रहे हैं, अजय साहब इसकी तो ड्राइंग भी बहुत अच्छी है, इसका तो मैथमेटिक्स बहुत अच्छा है, इसका तो लिखने का ढंग बहुत अच्छा है, ये बच्चा बहुत अच्छा है। पर आप अगर और ध्यान देंगे तो अब आप बैठे बैठे अपने अंदर कसमसा रहे हैं, आप सोच रहे हैं मेरा बच्चा इस जगह क्यों नहीं है, और आप सोच रहे हैं, आप अपने बच्चे से कह रहे हैं कि देखा वो भी तो बच्चा है, वो भी तो तेरी क्लास का बच्चा है, वो किस तरह से करता है, वो भी, उसको भी वही पढ़ाते हैं, तेरे को भी वही पढ़ाते हैं, तू ऐसा क्यों नहीं बन पाया। ये कभी मत करिए। तो प्रदर्शन की, उसके कार्य के प्रदर्शन की तुलना कभी मत करिए। सगह और जो है उसको हमेशा ध्यान दीजिए और स्वयं भी समझिए। हर किसी का व्यक्तित्व तो भिन्न होता है। अगर एक समान व्यक्तित्व के सभी व्यक्ति हो जाएँ, समान अवधारणाओं को लेने वाले सब व्यक्ति समान अवधारणा लेने वाले हों, तो संसार क्या प्रगति कर पाएगा? कोई किसी चीज में होशियार है, कोई किसी चीज में होशियार है, हर कोई एक सा तो नहीं होता। तो उसको समझाइए, सबका सीखने का ढंग अलग है, सबका पढ़ने का अलग है, कार्य करने का तरीका अलग है। तो उस तरीकों अब चाहिए क्या हमें कि उन्हें हमें चाहिए कि हम उन्हें अलग तरह से समझें, उनको अलग तरह से सिखाएँ, अलग तरह से पढ़ाएँ। आप गणित के, कोई गणित के सवालों को किसी ढंग से इजीली करता है तो कोई गणित के सवालों को दूसरी तरह से बहुत इजी करता है। पर अगर आप थोपते हैं तो वो तो आपके लिए ही परेशानी हो जाती है। तो कभी भी कि अपने बच्चे के कार्य के प्रदर्शन में किसी के साथ उसकी तुलना ना करें। तो हमेशा, अब कई बार क्या होता है कि बोर्ड के एग्जाम है, बोर्ड के एग्जाम में एक बच्चा है जिससे कि आपके बच्चे के मार्क्स अच्छे आते थे हमेशा। आप हमेशा सोचते थे मेरा बच्चा ज्यादा होशियार है, तो इसके तो आएँगे ही, पर बोर्ड का रिजल्ट आता है। जब बोर्ड का रिजल्ट आता है तो होता क्या है कि जिस बच्चे को आप दोयम दर्जे का मान रहे थे, सोच रहे थे कि इससे तो होशियार नहीं होते, उसके मार्क्स अच्छे आ जाते हैं। अब आपका बच्चा सोच रहा है कि पापा मेरे तो बहुत अच्छे मार्क्स आ सकते थे, पता नहीं क्या गलती हुई। हो सकता है, आप ध्यान दीजिए कि हो सकता है उस बच्चे के उस समय में वो आपके बच्चे से अच्छा प्रदर्शन कर गया हो, अपनी कक्ष, अपनी परीक्षा में उसका प्रदर्शन अच्छा रहा हो, क्योंकि समय समय की बात है, कक्षा में उसका प्रदर्शन उतना अच्छा नहीं रहा हो, पर उसका प्रदर्शन अच्छा हो गया और उसके मार्क्स अच्छे आ गए। तो आपको चाहिए कि आप उस बच्चे के अंदर ये मत करिए, अरे बोर्ड वाले तो ऐसे ही होते हैं, बोर्ड में तो पता नहीं ऐसे ही, कई बार तो माता पिता ये कहते हैं अरे पैसे ले लेके बच्चे पास हो जाते हैं। ऐसा कभी नहीं, बच्चे के अंदर ऐसी अवधारणा मत डालिए। आप उस बच्चे को समझाइए कि बेटा कई बार ऐसा होता है, हमारे प्रदर्शन में कभी कभी कमी हो जाती है, आप उससे तुलना क्यों कर रहे हैं कि वो बच्चा है आपकी कक्षा में पढ़ने तक ही तो बच्चा ये आपके साथ है, आगे थोड़ी रहेगा, आगे तो शायद आप ही दिखाई देंगे। आप उससे मत सोचिए कि आपका आप जो हैं उस बच्चे से कहीं कम है, तो उसको इस तरह के, और आप उसके अध्यापक को भी कहिए कि देखिए जी आप ये मत सोचिए कि मेरे बच्चे के नंबर कम आए। अगर आपका उसका अध्यापक भी आपके सामने ये बात कहे तो आप कहिए नहीं नहीं मैं निश्चिंत हूँ, मुझे कोई बात नहीं है, मेरा बच्चा अपने आप में श्रेष्ठ है और सर्वश्रेष्ठ ही श्रेष्ठ ही रहेगा, मुझे इस बात की कोई नहीं है। हमेशा ये बच्चे के सामने यही बात करिए कि परिणाम से पहले प्रयत्न का आधार देखो, मेरी असफलताओं में मेरा आत्मविस्तार देखो। अगर बच्चे के कम मार्क्स आ रहे हैं तो उसमें सोचिए कि वो अपना आत्मविस्तार बढ़ाए। और इसी तरह से उसके बाद में टीचर से बताए के विषय में, में जो बताई गई या नहीं, डिमोटिवेट करने वाली जो बातें हैं वो कभी भी ना करें कि जो है बच्चा कुछ नहीं कर रहा, कैसे नहीं कर रहा, तू क्या कहते हैं क्या करेगा, बता, तेरे से तो अच्छे उसके मार्क्स आ गए। तो हमेशा उसकी असफलता में ये ध्यान रखिए कि और उसका आत्मविस्तार कराने में बढ़ाएँ और अध्यापक से भी ये बात करें कि बताइए थोड़ा सा है, आप मेरे बच्चे को इस तरह की बातें ना करें, बोर्ड के हैं या किसी में है कि आप मेरे बच्चे से इस तरह की बातें नहीं करें कि वो मेहनत तो कर रहा है पर करें अकेले में ही, जिससे कि अध्यापक अपने ढंग से बात कर पाए, आप अपने ढंग से। अगर आप सामने कर रहे हैं तो बच्चे को लगेगा कि मेरे तो मम्मी पापा ही समझा कर आए थे अध्यापक को, इसीलिए वो कह रहे हैं। आप देखिए कि बच्चा ये सोचे ये शिक्षक के अपने खुद के विचार हैं। तो इसी तरह से मैं ये भी चाहती हूँ कि आप जो है उसके स्वास्थ्य का ध्यान रखें, स्वास्थ्य के विषय में भी अध्यापक से बात करें। उसे जाकर अगर आपके बच्चे के की के अंदर दृष्टि दोष है, आपका टीचर बता रहा है कि पता नहीं ये पीछे यूँ यूँ करके आंखें बंद करके देख रहा है और पीछे की बार बार कहता है कि हट जाओ मुझे दिखाई नहीं दे रहा, तो प्लीज आप इसकी आंखें टेस्ट कराइए। तो आप उसके बात को मानिए, ये मत कहिए ले ये तो टीचर ही कहे जा रहा है कि इसकी आंखें खराब है। कई बार आपके बच्चे के बच्चा हकला के बोलता है, है? तो आप ये ध्यान दीजिए और टीचर को जाकर बताइए। और आंख के दोष का अगर आपको पता चलता है तो आप भी बताइए कि देखिए इसको ऐसा है तो प्लीज आप इसका ऐसा ध्यान रखिएगा। तो आपने क्या किया कि टीचर को जब बता दिया तो टीचर अपने आप ध्यान रखेगा और कहेगा कि आप इस तरह से बैठिए जिससे कि आपको ब्लैक बोर्ड ढंग से दिखाई दे, आपकी पुस्तक आपको अच्छी तरह से पता चले और वो उसकी सहायता कर सके। अगर स्वर दोष है तो बच्चा खड़ा है, उसको क्वेश्चन का आंसर आता है और वो संकोच के कारण से, क्योंकि वो हकला रहा है, उसके स्वर दोष है, किसी तरह तोतला बोलता है, हकलाता है या अपनी बात को स्पष्ट नहीं कह पाता, तो आप उससे क्या करिए कि अगर अध्यापकों को पता चल जाता है कि ये बात है, आपने अभिभावक ने उस बात को बता दिया, तो क्या हुआ कि अध्यापक समझेगा। अब क्योंकि अध्यापक के सामने तो वो बच्चा कह नहीं रहा, अध्यापक के सामने तो वो जाके बता भी नहीं रहा कि जी मुझे ये परेशानी है, तो अध्यापक क्वेश्चन पूछ रहा है, बच्चा जवाब नहीं दे रहा, जबकि बच्चे को वो जवाब आता है। तो अध्यापक उस बात को सोचेगा कि इस बच्चे के अंदर ये परेशानी है, ये कठिनाई है, तो मैं इसके साथ ऐसा व्यवहार ना करूँ, और जब इसके साथ ऐसा व्यवहार नहीं करूँगा तो बच्चे का आत्मविश्वास मैं बढ़ा पाऊँगा। तो अध्यापक जो है जब कक्षा में बच्चे को उकसाता है, उत्साहित करता है, बेटा कोई बात नहीं, आप बोल सकते हैं, कोशिश करिए, आप इस बात को मुझे समझाइए, मैं समझ पा रहा हूँ, तो बच्चे का आत्मविश्वास बढ़ता है और बच्चा आत्मविश्वास से परिपूर्ण होकर धीरे-धीरे उस दोष से मुक्त भी हो जाता है। इसी तरह से कई बार त्वचा के दोष होते हैं, किसी बच्चे को कोई त्वचा की परेशानी है, तो अभिभावक जाके बताएँ कि बताइए मैं कक्षा में लेकर आऊँ या नहीं लेकर आऊँ। अब उसका एग्जाम है, तो अब एग्जाम है तो उसको कोई त्वचा का दोष है, वो बच्चे के पास उसको बैठाया भी नहीं जा सकता क्योंकि इन्फेक्शन होने का खतरा है। तो अध्यापक जो है उसकी सीट कुछ ऐसी जगह लगाएगा जिससे कि वो किसी बच्चे के संपर्क में नहीं आएगा। अगर आप नहीं बताएँगे तो अध्यापक तो आपके ऊपर, जब उसको पता चलेगा आपके ऊपर गुस्सा होंगे। तो इसलिए हमें अपने बच्चे के दोष को, दोषों से भी उसको अवगत करा देना चाहिए। कभी-कभी क्या होता है, हमारे मस्तिष्क में, हमारे बच्चे के मस्तिष्क में ग्रहणशीलता उतनी नहीं होती, या कोई भी चीज़ है, कई बार कोई बच्चा एक ही बात को लगातार पूछता रहता है, कई बार कि उस बात को पूछता ही नहीं। तो आप जाकर बताइए, हाँ ये वाली गलती मेरा बच्चा करता है। ये नहीं कि आप अध्यापक से कहें नहीं नहीं जी हमारा बच्चा तो ठीक है, आपने क्या क्या दिया। आप उसको सोचिए, अपने अंदर से सोच कर विचार करिए, तर्क संगत विचार करिए कि वास्तव में मेरा बच्चा ऐसा करता है या नहीं करता, और फिर अध्यापक के साथ बहुत आराम से आप उस स्थिति को बताइए। तो क्योंकि अभिभावक सम्मेलन होते ही इसलिए, जब अभिभावक अध्यापक सम्मेलन हमारी PTM इसीलिए होती है कि हम अपनी बात को स्पष्टता से कहें। और कई बार क्योंकि हमें अपने बच्चे के बिहेवियर को ध्यान में रखना है, बिहेवियर को ठीक करना है, उसके इमोशंस को ठीक करना है और उसके माध्यम से उसके डेवलपमेंट को बढ़ाना है। ये हम तीनों की जिम्मेदारी है, माता की, पिता की और शिक्षक की। तो जब आप उसके साथ स्पष्टता से बात करते हैं तो अध्यापक उसके माध्यम से आपको सहयोग देता है। अध्यापक भी चाहता है कि मेरे से कोई गलती ना हो जाए। कई बार बच्चे बच्चे को वो गलत बोल जाता है, जब टीचर आकर बताते हैं मेरे बच्चे के साथ ये परेशानी है, तो अध्यापक भी आत्मग्लानि से भर जाता है। तो आप ये सोचते हैं मेरे बच्चे के साथ ऐसा हो गया, क्योंकि दोष तो किसी के साथ हो सकते हैं, शारीरिक भी हो सकता है, मानसिक भी दोष हो सकता है। तो कहते हैं ना, ईश्वर की तरफ से मिलने वाला हर पुष्प वरदान है। अगर आपका बच्चा सामान्य है या विशिष्ट है तो वो वरद, वरदान है, परंतु यदि हर कांटा को भी हमें वरदान समझना चाहिए। यदि हमारे बच्चे के अंदर कोई दोष उत्पन्न हो जाए तो उसको भी वरदान सोचो, क्योंकि अनुकूलता जो है, जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि अनुकूलता भोजन है तो प्रतिकूलता विटामिन है, और उसके लिए चुनौतियाँ वरदान होती हैं। तो आपको वही कार्य करना चाहिए जिससे कि आप पुरुषार्थी घोषित हो सके कि वाह, इनके माता-पिता ने तो कितना काम किया, अध्यापक ने ये बात समझाई तो उन्होंने उसके अनुकूल ही किया। उससे क्या है, अध्यापक के दृष्टि दृष्टिकोण में भी आप परिवर्तन आता है और आप कहते हैं भाई ऐसे ही अभिभावक हमें चाहिए। और कई बार क्या होता है, बच्चे जो हैं घर में आकर टीचर के के विषय में बड़ी नकारात्मक बातें बोल देते हैं, अरे हमारे मास्टर जी तो ऐसे करते हैं, हमारे टीचर तो ऐसे करते हैं, हमारे तो वो ऐसे करते हैं। तो आप उसके विषय में कभी भी अध्यापक के सामने मत बताइए कि अध्यापक ऐसा, हम मेरा बच्चा आपके बारे में तो ऐसा कह रहा था, आप तो बिल्कुल ऐसे ही हैं, आपने कितनी देर जाना भाई, अपने बच्चे के माध्यम से ही तो जाना अध्यापक को। तो आप ये बातें मत कहिए, धीरे धीरे बहुत आराम से उसका अवलोकन करिए, उनकी बातों को ध्यानपूर्वक सुनिए, आपको पता चल जाएगा। बच्चे बहुत शैतान होते हैं, बच्चों का वो तो बाल मन होता है, उनका नजरिया दूसरा होता है। अगर किसी बच्चे को किसी टीचर ने डांट दिया तो बच्चा वो परसेप्शन बना लेता है, ये बच्चा है, फिर वो अपने दूसरे दोस्तों से कहता है, तीसरों से कहता है, चौथे से, फिर क्या होता है एक समूह की अवधारणा बनती चली जाती है। ये होती है मॉब साइकोलॉजी कि किसी ने कहा नहीं है, पर लोगों ने, बच्चों ने अपनी धारणा, और बच्चों में बहुत जल्दी आती है, तो बच्चों ने अपनी अवधारणा बना ली और घर में आकर भी अपने शिक्षक के प्रति इस तरह की बातें सुन ली। आप कभी भी शिक्षक के प्रति बच्चे के अंदर निरादर का भाव मत लाइए कि अरे तेरे तो टीचर ऐसे हैं, ऐसे मत कहिए। टीचर हमेशा अच्छा होता है, वो चाहता है, पर आप भी भली भांति उसका अवलोकन करिए। मैं ये नहीं कहती कि आप जो हैं उससे तो कह रहे हैं पर मन में सोच रहे हैं कि ऐसा नहीं है, तो उसका अवलोकन करने के से के माध्यम से आप उनके प्रति विचार बनाइए, उनके बच्चों के दृष्टिकोण पर ध्यान रखिए कि उनकी दृष्टि किस तरह की है, बच्चे का बाल मन का दृष्टिकोण क्या जा रहा है, तो उसकी उनकी दशा और दिशा दोनों पर ध्यान रखिए, क्योंकि कई बार आलोचना के माध्यम से भी हम दूसरे को दूसरे को समझ पाते हैं। एक सेंटेंस आता है कि यदि किसी व्यक्ति को जानना है तो उसके आलोचना करने के ढंग से जानना चाहिए, क्योंकि वो किस तरह से किसी के, के की आलोचना कर रहा है तो वो व्यक्ति उस तरह का है। कहते हैं ना कि ए मैन जजेस others by his own standard. तो आप देखिए कहीं उसकी दशा और दिशा क्या है, उसकी दिशा का निर्धारण कहीं गलत तो नहीं हो रहा, उसकी दशा वहाँ के वातावरण कैसा है, उसका निर्धारण आप भली भांति कर सकते हैं। और कई बार आप ये भी बता सकते हैं, अच्छा अब आपने सारी बातें कर ली, उसके साथ साथ आप जो है बच्चे को लेकर के घर आ रहे हैं। अब टीचर ने तो बहुत कुछ कह दिया आपके बच्चे को, आप अंदर से भरे बैठे हैं, वहाँ नहीं के पाए, रास्ते में आपने अपने बच्चे को सुनाना शुरू कर दिया, तू तो है ही ऐसा, तू तो मेरी नाक कटवा कर रहेगा, तूने तो मेरे कहीं पर इज्जत रहने नहीं दी, कैसे टीचर ने बोला तेरे लिए, तो क्या कहते हैं, तो मतलब डिमोटिवेट करने वाली बातें आप उससे मत कहिए कि जो है जिंदगी में तू तो कुछ बनेगा ही नहीं, तू तो हमेशा फेल होगा, तू तो करेगा ही ये, है ना, तरह की बातें हैं। बल्कि इन बातों को ना कहकर आप उससे कहे, बेटा आज तो हमने सुना, पर मैं सोचता हूँ कि आप बहुत समझदार हैं, आगे से आप ऐसा नहीं करेंगे, हमें इस तरह का सुनने का मौका ना मिले। और आपको कोई कठिनाई है आप हमसे पूछिए ना, आपकी मम्मी भी समझा सकती हैं। अगर आप कहते हैं कि मुझे किसी से आपको पढ़वाना है, समझवाना है, तो मैं वो भी कर सकता हूँ, पर आप अभी छोटे हैं और समझदार हैं, आप में इतनी समझ है कि आप इतनी जल्दी पकड़ लेते हैं बातों को, तो आप इस तरह का कर सकते हैं। तो आप इस तरह से बोलें तो बच्चे के उस पर एक अनुकूल प्रभाव होगा। अगर आपने उसको पहली भांति बोलना शुरू कर दिया तो उसके अंदर तो एक आक्रोश हो जाएगा, कह देगा ये तो है, मैं तो इसीलिए तो ले जाना नहीं चाहता। कई बार बच्चे कहते हैं है तो PTM, बच्चे से माँ ने कहा कि तेरी तो PTM थी, तूने बताया नहीं, मुझे उससे पता चला। तो बोले हाँ हाँ थी, पर आपको नहीं बुलाया गया था उसमें, वो उन बच्चों को बुलाया गया था जो बहुत गलत काम करते हैं। तो माँ सोचती है अरे मेरा बच्चा तो बहुत अच्छा है, क्योंकि आप जानते नहीं बच्चों के अंदर की साइकोलॉजी को, बच्चों का मनोविज्ञान बड़ा ध्यान से देखना पड़ता है। बच्चे वहाँ चाहते हैं आपको दिखाना या मिलाना कि जहाँ पर आप, उसकी प्रशंसा हो रही हो, चाहे वो झूठी ही क्यों ना हो रही हो। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखिए कि अगर बच्चा नहीं जाने दे रहा तो कोई ना कोई कारण अवश्य है। आप कभी भी मिस मत करिए PTM को, कभी भी मत मिस करिए। आप बच्चे को एक पॉजिटिव पेरेंटिंग दीजिए, दिए जी, तो क्योंकि हम बच्चे को वहाँ सीखने के लिए भेज रहे हैं, कोई चीज को सीखने के लिए भेज रहे हैं, जो हमारे संस्कार हैं उनको भुलाने के लिए नहीं भेज रहे हैं। शिक्षा का स्तर वास्तव में क्या होता है कि हमारा बच्चा कुछ सीखे, नई नई चीज़ को सीख कर आए, नई टेक्निक को सीखे सीखे। नई, ये नहीं हो कि हम जो है बाहर के जो हमारे संस्कार दिए गए हैं उनको वो भुलाने के लिए जाए और किसी दूर खड़े व्यक्ति को उसको पास बुलाने के लिए हम सिखा रहे हैं, ना कि पास खड़े व्यक्ति को भी दूर भगाने के लिए बुला रहे हैं। आप मेरा मंतव्य समझ पा रहे होंगे अच्छी तरह से जो मैं कहना चाह रही हूँ, क्योंकि ये बच्चे को हम चाहते हैं कि उसके अंदर जुड़ाव हो, बिखराव उसके अंदर ना आए और हमारे सारा ध्येय, हमारे जो, हमारी जो कार्य प्रणाली है, हमारे जो, हमारा जो काम यही है, हमारा जो ध्येय यही है कि हम बच्चे को अपने से दूर करना नहीं, दूर करना नहीं चाहते हैं, हम उसे पास बुलाना चाहते हैं। तो हम कहीं ऐसा तो नहीं कि असंवेदनशील साक्षर बना रहे हों, बच्चे के अंदर संवेदना खत्म करके उसको साक्षर बना रहे हों। तो हमेशा ध्यान रखिए कि हमें बच्चे को भली भांति शिक्षित करना है कि केवल हमें हमें उसे साक्षर नहीं बनाना, हमें उसके अंदर शिक्षित करना है। तो इसलिए अपनी संतान के व्यक्तित्व निर्माण के कुम्हार हम खुद हैं, ना कोई उसको बना सकता है, ना ही कोई बिगाड़ सकता है। और हम अपने अध्यापक के, बच्चे के अध्यापक का साथ लेकर हम अपने बच्चे का भली भांति निर्माण करें और अपने समय से हम कहीं तुलना ना करें अपने बच्चे की। अरे साहब हम तो ऐसे थे, हम तो अपने पिताजी के सामने क्या टीचर के सामने तो बोल ही नहीं सकते थे, टीचर्स का इतना आदर करते थे। देखिए ये नया दौर है, नई नई परिवर्तन होंगे, मानसिक रूप से नई नई सोच बढ़ेगी। तो और हमेशा एक बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, ये शुरू से होता आया है, वर्तमान और वर्तमान और भविष्य हमेशा टकराता रहा है। इस सोच को आप हमेशा बनाए रखिए, वो टकराव कहीं भयंकर विप्लवकारी ना हो जाए, तो आप उस टकराव में समायोजन स्थापित करने की कोशिश करिए। और अब जो मैंने जैसा कि पहले कहा कि अगर आपके अंदर कोई और सुझाव आ रहे हैं या फिर कोई बातों को आप हमारी बातों से सहमत नहीं है तो कृपया आप बताएँ। हो सकता है हमारे से बहुत सारी बातें हैं जो हम नहीं कह पाए, आप हमें सुझाव दीजिए, आप हमारी बातों का तर्क सम्मत नकारना चाहें उसे नकारिए, वो सब हम स्वीकार करने के लिए तैयार हैं। आपको पूर्ण अधिकार है कि आप हमारी बात को भली भांति भली भांति उसके को को मार्जित कर सकें, परिमार्जित कर सकें। धन्यवाद, आपका बहुत बहुत आभार सुनने के लिए।